कैसे हैं आप लोग सभी? बढ़िया। सर्दी बहुत है, ध्यान रखिए अपना, सर्दी से बचिए, पढ़ाई से नहीं, पढ़ाई ज़रूर करते रहिएगा। सर्दी आती है तो हम क्या करते हैं, रज़ाई के अंदर ही घुसे रहते हैं, मन नहीं करता, चाय पीते रहते हैं, दूध पीते रहते हैं, कुछ खाते रहते हैं। इसकी बजाय जो है आपका साथ में किताब भी लेके बैठ जाइए, पढ़ाई ज़रूर कीजिएगा। आज हम डिस्कस करेंगे 1857 का जो रिवोल्यूशन था, 1857 का जो Globle response response है, कि जो Globle response है यानी कि वैश्विक प्रभाव, मीन्स Globle response ऑफ 1857। जब हम बात करते हैं फ्रांस की क्रांति की, जब हम बात करते हैं उससे पहले अमेरिकन क्रांति की, अमेरिकन क्रांति के बाद फ्रांस की क्रांति हुई, तो कहा गया कि अमेरिका की क्रांति थी, जबकि आप देखेंगे अमेरिकन क्रांति में एक बहुत बड़ा वर्ग, खासकर कि जो वहाँ के लोकल लोग थे, विशेषकर जो वहाँ के लोकल लोग थे जिनको रेड इंडियन बोला जाता था, वो ब्रिटिश के साथ थे, अंग्रेज़ों के साथ थे। और दूसरा बहुत सारा एक ऐसा वर्ग था जो अंग्रेज़ों से सहानुभूति रखता था। और इसका एक प्रमाण ये भी है कि जब क्रांति हुई, अठारह आपका अमेरिकन क्रांति हुई, तो लगभग साठ हज़ार लोग क्रांति के बाद कनाडा जा बसे। इसका मतलब वो क्रांति के परिणामों से संतुष्ट नहीं थे। बहुत सारा वर्ग आपका असंतुष्ट था, जो उनके हमें संविधान में भी नजर आया, जब वहाँ के जो ब्लैक पीपल थे उनको राइट दिए ही नहीं गए। जबकि दूसरी तरफ हम कहते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वो केवल एक छोटा सा विद्रोह था, उसका कोई वैश्विक प्रभाव नहीं था। इतिहास में हमें यही पढ़ाया जाता है और हम उसको सत्य स्वीकार कर लेते हैं, परंतु ऐसा नहीं है। जब ये सब होने के बाद अमेरिकन क्रांति को हम वैश्विक क्रांति कह सकते हैं, उसका वैश्विक प्रभाव कह सकते हैं कि उसके प्रभाव से रूस की क्रांति हुई, सॉरी रूस की नहीं, माफ़ कीजिएगा, आपका फ्रांस की क्रांति हुई, तो फिर क्यों हमने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को एक छोटे से विद्रोह के तौर पर समेट दिया? क्या कारण थे कि हम उसका Globle response हमें पढ़ाया ही नहीं जाता, किसी बुक में आपका उसका वैश्विक प्रभाव मिलता ही नहीं।
तो आज हम उन्हीं को देखेंगे कि भाई आपका इसका वैश्विक प्रभाव क्या था। वैश्विक प्रभाव में आपका एक चीज़ देखेंगे कि उसका वैश्विक दृष्टिकोण क्या था लोगों का हमारे प्रति और विश्व पर क्या प्रभाव पड़ा। Globle response और आपका उसका प्रभाव। तो रिस्पॉन्स में हम देखेंगे सबसे पहले ब्रिटिशर्स को कि जो ब्रिटिशर्स हैं उनका क्या रिस्पॉन्स है हमारी क्रांति के प्रति। सबसे पहले ब्रिटिशर्स ने क्या कहा कि ये आपका जो एरिस्टोक्रेट पीपल हैं, जो कुलीन हैं या सामंत हैं, कुलीन या सामंत, इनका विद्रोह है और इसका प्रभाव छोटे से स्तर पर है, बस ये बड़े स्तर पर नहीं है, बहुत थोड़े से लोग इसमें शामिल हैं। बेसिकली ये क्या है, मुस्लिम सत्ता की पुनर्स्थापना, पुनर्स्थापना का प्रयास है, मतलब कि मुस्लिम सत्ता को दोबारा से स्थापित किया जा रहा है। और ये वो लोग हैं जो विरोध कर रहे हैं किसका, ब्रिटिश जन कल्याण नीतियों का, कि ब्रिटिश जन कल्याण नीतियों का विरोध कर रहे हैं, जैसे सती प्रथा का निषेध कर देना, विधवा विवाह को अनुमति दे देना, ये उनका केवल विरोध मात्र है। ऐसा ब्रिटिश इतिहासकारों द्वारा इतिहास लिखा गया। और उसको ब्रिटेन ने भारत के अलावा जितनी भी उसकी कॉलोनियां थी, जितने भी उसके उपनिवेश थे, यानी कि गुलाम जो देश थे उनके, उन सभी में इसी चीज को प्रचारित किया कि जनता नहीं थी इसमें, इसमें कुछ सामंत हैं, कुछ कुलीन वर्ग है, कुछ धार्मिक आपका रूढ़िवादी लोग हैं, तो ये उनका विद्रोह है। ये ऐसा पाठ उन्होंने पढ़ाया, जबकि वास्तव में आपका ब्रिटिशर्स भारत को खुले हाथों से लूट रहे थे, भारत का शोषण कर रहे थे और उस शोषण के विरुद्ध आम जन की एक आवाज थी, परंतु उसको केवल और केवल छोटे से क्षेत्र पर सीमित करने का प्रयास किया गया। अब दूसरी बात, एक चीज और भी की गई कि ब्रिटिशर्स कहते हैं कि ये क्या है, रूस का षड्यंत्र है।
रूस का षड्यंत्र मात्र है। क्यों? क्योंकि रूस क्रीमिया युद्ध में हुई हार का बदला ले रहा है। जो ब्राउन बेस राइफल थी, उनके स्थान पर एनफील्ड राइफल जो आई थी, उनमें जो गाय की चर्बी लगी थी और जो सुअर की चर्बी लगी थी, उनके स्थान पर पहले आपका कुछ और लगा हुआ था, मटन वगैरह लगा हुआ था। उसको किसने बदला जानबूझ करके? रूसियों ने बदल दिया। ये अंग्रेजी इतिहासकार ऐसा कह रहे हैं, परंतु ऐसा है नहीं। दूसरी तरफ हम देखेंगे ब्रिटिशर्स के आपका जो रिस्पॉन्स हैं, उनके साथ साथ बाकी जो यूरोप है उसका जो रिस्पॉन्स है आपका, वो विद्रोह के प्रति क्या रहा? यूरोपियन रिस्पॉन्स, यूरोपियन रिस्पॉन्स में हम देखेंगे कि भाई आपका जो जर्मन रिस्पॉन्स है, जो जर्मनी के लोग हैं आपका, वो क्या कह रहे हैं। जर्मनी आपका उस समय अपने यूनिफिकेशन के दौर में है, जर्मनी अपने एकीकरण के दौर में है, और जब उनको ये पता चलता है कि भी भारत में इंग्लैंड के खिलाफ विद्रोह हो रहा है, क्रांति हो रही है, वहाँ उनकी सत्ता को उखाड़ने की तैयारी की जा रही है, तो यहाँ जो जर्मनी है वो आपका एक होने की कोशिश कर रहा है कि कैसे यहाँ से ऑस्ट्रिया, फ्रांस, इनका प्रभाव कम किया जाए, कैसे इनको निकाला जाए। तो वहाँ की जो जन विद्रोह है आपका, यानी कि यूनिफिकेशन जो है आपका, उसको बल मिल रहा है। तो इसमें हम देखेंगे कि जो जर्मन न्यूज़पेपर हैं, दो नर जर्मन न्यूज़पेपर हैं, पहले का नाम है V O L K S, Volks Zeitung, Volks V O L K S Z E I T U N G, Volks Zeitung, ये कह रहा है कि ये जन विद्रोह है, पूरा भारत के लोग इसमें शामिल हैं। दूसरी तरफ आपका दूसरा जो न्यूज़पेपर है क्रूज जेटुंग, ये कह रहे हैं आपका जो दोनों न्यूज़पेपर बर्लिन से पब्लिश होते हैं कि ये जन विद्रोह है। कैसा विद्रोह है? ये जन विद्रोह है। किसकी नीतियों के खिलाफ? ब्रिटिश शोषणकारी नीतियों के खिलाफ विद्रोह है। दूसरी तरफ आपका Karlmarks जो हैं जर्मन के ही, Karlmarks के क्या व्यू हैं विद्रोह के प्रति, बहुत इंपॉर्टेंट है। इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या करते हैं। तो मार्क्स के जो व्यू हैं, अगर हम देखें कि मार्क्स क्या कहते हैं, मार्क्स कहते हैं कि ये इस समय एशिया में ही, पूरे एशिया में ही आपका 1850 के बाद से आपका उपनिवेशवाद के खिलाफ विद्रोह हो रहे हैं। वो उनके आर्थिक उद्देश्यों को समझ गए हैं, उनके सामाजिक उद्देश्यों को भी समझ गए हैं। यानी कि मार्क्स कह रहा है कि एशियाई देश उपनिवेशवाद के जो सामाजिक और आर्थिक परिणाम हैं, उपनिवेशवाद के कौन से परिणाम हैं? सामाजिक और आर्थिक, उन परिणामों को अच्छी तरह समझ चुके हैं। उन दोनों का परिणाम क्या है? शोषण, उस व्यवस्था को तबाह कर देना और अपने लिए लूट के रास्ते खोल लेना। Karlmarks साफ स्पष्ट तौर पर कहते हैं। और दूसरी तरफ ये न्यूयॉर्क डेली टाइम्स में लेख भी लिखते हैं और आगाह भी करते हैं कि आपका एक बड़ा विद्रोह हो सकता है। और बाद में ये बताते भी हैं इसी अखबार में अपने लेख लिख करके कि ये ब्रिटिश शोषणकारी नीतियों के खिलाफ एक राष्ट्रीय विद्रोह है। कैसा विद्रोह है? राष्ट्रीय विद्रोह। यानी कि Karlmarks तक इस विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह कह रहे हैं कि एक नेशनल revolt है। और भारत में बहुत सारे इतिहासकार ऐसे हैं जैसे आर सी मजूमदार महोदय जी, वो कह रहे हैं कि राष्ट्रीय विद्रोह नहीं है, जबकि Karlmarks तक जो कि एशियाई समाज के आलोचक माने जाते हैं वो तक कह रहे हैं कि एक राष्ट्रीय विद्रोह है। यानी कि इसका असर जो है आपका कहाँ तक जा रहा है? यूरोप तक जा रहा है, अमेरिका तक लेख लिखे जा रहे हैं। इनके जो साथी हैं मार्क्स महोदय के, एंजल्स, वो खुद कह रहे हैं कि ये आपका शोषणकारी व्यवस्था के खिलाफ एक विद्रोह है। तो मार्क्स हों चाहे एंजल हों, ये सब लोग स्पष्ट तौर पर कह रहे हैं कि आपका क्या है, एक राष्ट्रीय विद्रोह है। दूसरे हैं आपका थियोडर फोंटेन, थियोडर फोंटेन, ये भी जर्मनी के हैं।
ये कहते हैं थियोडर फोंटेन कि भाई जो ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि जो वाइट मैन है इनकी संप्रभुता है, इनकी सुपरमेसी है, और इस वाइट के खिलाफ आपका ये जातिगत विद्रोह है। तो थियोडर फोंटेन साफ स्पष्ट तौर पर कह देते हैं कि ये जो विद्रोह हो रहा है ये भारत जो वासी हैं अपनी गवर्नमेंट के लिए कर रहे हैं, यानी कि स्वराज के लिए कर रहे हैं। तो जो आपका ब्रिटिश व्यू है कि ब्रिटिश व्यू क्या है कि यूरोपियन की सुपीरियरिटी है, सुपरमेसी है, यानी कि वाइट सुपरमेसी है एशियन के ऊपर। तो एक तो उस व्यू को नकार देते हैं कि यूरोपियन श्रेष्ठता को नकारते हैं, यूरोपियन श्रेष्ठता को नकार देते हैं कि यूरोपियन श्रेष्ठता नहीं है, उनको अधिकार है अपने लिए गवर्नमेंट को फॉर्म करने का, और भारतीय विद्रोह का वो खुल करके समर्थन कर रहे हैं। दूसरी तरफ कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि भाई आपका इसका रूस ने समर्थन किया हो। ब्रिटिशर कह रहे हैं ना कि रूस ने समर्थन किया, कह रहे हैं ऐसा कोई प्रमाण नहीं है कि रूस ने समर्थन किया हो। दूसरी तरफ हम देखेंगे आपका इसी के बाद में जर्मनी के बाद दूसरा जो राष्ट्र है जो यूनिफिकेशन का प्रयास कर रहा है, इटली। कि इटली में क्या इसका रिस्पॉन्स रहता है। इटली भी ऑस्ट्रिया, फ्रांस इनसे घिरा हुआ है, इनकी मोनोपोली है और इनको यो यूनिफिकेशन होने देना नहीं चाहते। ना तो फ्रांस चाहता है कि उसके बॉर्डर पर एक मजबूत देश बने, और ऑस्ट्रिया अपने साम्राज्यवाद को छोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि उसको जर्मनी से बहुत, आपका इटली से बहुत सारा लाभ हो रहा है। तो इसी समय जब अठारह सौ सत्तावन का वॉर हो रहा है, तो वॉर के बाद हम देखते हैं कि आपका लड़ाई हो रही है अठारह सौ सत्तावन की, बड़े स्तर पर आपका पूरा जन विद्रोह हो रहा है। तो इसमें हम देखते हैं कि इटली में इसी से प्रेरणा पा करके आपका एक छोटा सा प्रांत है इटली का, जो जिसके नेतृत्व में आपका एकीकरण हुआ, सर्डिनिया। इटली में सर्डिनिया का युद्ध हुआ ऑस्ट्रिया के साथ।
क्रांति के बाद। 1857 की क्रांति के बाद में इसके खिलाफ युद्ध होता है। वो प्रेरणा कहाँ से मिली इनको? अगर हम ये कह सकते हैं कि जर्म, आपका फ्रांस को प्रेरणा अमेरिका से मिली, तो उसी समय कुछ समय पश्चात जब विद्रोह को इटली के न्यूज़पेपर, कौन से न्यूज़पेपर में, कई न्यूज़पेपर हैं और वहाँ के जो डेमोक्रेट पीपल हैं, खास करके जो डेमोक्रेट पीपल हैं, इटली के डेमोक्रेट क्या कह रहे हैं कि ये सही है, जो क्रांति हो रही है ये बहुत अच्छी है और इस क्रांति से हमें भी प्रेरणा लेनी चाहिए। शायद उनसे प्रेरणा लेकर के क्रांति के बाद ऑस्ट्रिया और सर्डिनिया की लड़ाई हो जाती है, जो इटली के एकीकरण का रास्ता खोल देती है। तो यानी कि इटली पर हमारा क्या प्रभाव पड़ रहा है कि इटली का एकीकरण मजबूत हो रहा है, पहला काम। दूसरा, इट, जो न्यूज़पेपर मैं बता रहा था, इटालियन डेली जो न्यूज़पेपर है, इटालियन डेली, इटालियन डेली में साफ तौर पर कहा जाता है कि जो भारत की क्रांति है वो आपका क्या है, जन क्रांति है, उसको बहुत बड़ा बल मिल रहा है किसके द्वारा, आम जन के द्वारा। इसको, इससे प्रेरणा पा करके इटली का भी यूनिफिकेशन किया जा सकता है। आगे हम फ्रेंच को देखते हैं कि भी फ्रेंच का ऊपर क्या प्रभाव है, फ्रांस, फ्रांस पर क्या प्रभाव पड़ा। फ्रांस में भी आपको पता है कि क्रांति हो चुकी है, फ्रांस में क्रांति हो चुकी है। फ्रांस के जो न्यूज़पेपर हैं, द एज, द कुरियर, इन न्यूज़पेपर में स्पष्ट तौर पर इस क्रांति की प्रशंसा की जाती है, इस क्रांति की प्रशंसा की जाती है और इसको एक रिवोल्यूशन कहा जाता है। 1857 की क्रांति को क्या कहा जाता है, रिवोल्यूशन कहा जाता है कि 1857 की क्रांति एक रिवोल्यूशन है। फ्रांस में भी इसको क्रांति माना जाता है कि फ्रांस कह रहा है कि भाई ये कि ये क्रांति थी। इसके अलावा आप देखेंगे हंगरी है, वहाँ इसको क्रांति माना जा रहा है। आयरिश है, मतलब आयरिश, इंग्लैंड के लोग आपका जो है आयरलैंड के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। आयरिश, आयरिश जो है आपका का न्यूज़पेपर है द नेशन. कौन सा न्यूज़पेपर है? नेशन। मतलब आयरिश न्यूज़पेपर नेशन में, द नेशन में इस क्रांति को सही माना जाता है। क्यों? क्योंकि आयरलैंड के लोग भी इंग्लैंड के खिलाफ लड़ रहे थे कि हमें भी आज़ादी चाहिए। आयरलैंड के ऊपर सीधा प्रभाव पड़ रहा है। आयरलैंड के लोग इंग्लैंड के खिलाफ क्रांति के समय विद्रोह का बिगुल छेड़ देते हैं। क्रांति हो रही है आयरलैंड में भी, विद्रोह हो रहा है आयरलैंड में भी। किस क्रांति का असर से? 1857 की क्रांति के असर से। तो आप देखिएगा कि उस क्रांति को जो है आपका <clears throat> कहाँ कहाँ प्रेरणा मिल रही है। दूसरी तरफ हम देखेंगे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि Karlmarks जो है आपका किस में लिख रहे हैं, अमेरिका में देखेंगे हम, न्यूयॉर्क डेली टाइम्स में Karlmarks लिख रहे हैं। न्यूयॉर्क डेली टाइम्स में Karlmarks लिख रहे हैं। कहाँ का न्यूज़पेपर है? न्यूयॉर्क किस देश में है? यूएसए में है। तो यानी कि यूएसए में खबर किसके माध्यम से जा रही है? न्यूयॉर्क डेली टाइम्स के माध्यम से जा रही है कि ये एक आपका ईस्ट इंडियन आर्मी, वो क्या कह रहे हैं? ईस्ट इंडियन आर्मी, क्योंकि हम उनके ईस्ट में हैं। न्यूयॉर्क डेली टाइम्स में, डेली टाइम्स में क्या हो रहा है? ईस्ट इंडियन आर्मी के विद्रोह की बातचीत की जा रही है। और दूसरा, कई इतिहासकार जो है आपका क्या कहते हैं कि जो 1861 से 65 के बीच में 1861 टू 65 जो सिविल वॉर हो रहा है, कौन सा वॉर हो रहा है? सिविल वॉर हो रहा है। किसके खिलाफ हो रहा वो सिविल वॉर? जो वाइट पीपल हैं, जो वाइट पीपल हैं उनकी सुप्रीमेसी के विरुद्ध हो रहा है। मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि जब अमेरिकन क्रांति होती है, ब्लैक पीपल उसका साथ नहीं दे रहे हैं, क्योंकि उनको पता था कि जब वाइट की सुप्रीमेसी स्थापित हो जाएगी तो उनको राइट नहीं मिलेंगे। देश ब्लैक का, परंतु वाइट ने कब्जा कर लिया और उनको ही राइट नहीं दे रहे हैं। तो इसलिए जो है आपका देखेंगे कि 1861 से 65 में चर्चा पहले ही हो चुकी है न्यूयॉर्क आपका टाइम्स में, डेली टाइम्स में, कि ये आपका एक क्रांति है, शोषण के विरुद्ध है और खास करके ये ब्रिटिश सुपरमेसी के विरुद्ध है। और आप देखेंगे वहाँ पर भी व्हाइट पीपल हैं और वहाँ पर अधिकतर लोग आपका ब्रिटेन के ही हैं, ब्रिटेन का ही वो गुलाम था पहले। तो यहाँ के जो आपका ब्लैक पीपल हैं वो क्या करते हैं, इनसे प्रेरणा पा करके 1857 की क्रांति से क्या कर देते हैं, सिविल वॉर हो जाता है और अपने लिए अधिकारों की मांग करना शुरू कर देते हैं। और अंत में 1865 में अपने अधिकारों की प्राप्ति के बाद ही उस गृह युद्ध को समाप्त किया जाता है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि कौन सा था, आपको मैंने भी बताया था, रूस का दृष्टिकोण, रशियन दृष्टिकोण देखेंगे तो रशियन दृष्टिकोण क्या है आपका क्रांति के प्रति, रशियन आपका रिस्पॉन्स। रसिया क्रीमिया वॉर में जो कि 56 तक आपका पेरिस की संधि से समाप्त होता है, उसमें हार जाता है ब्रिटेन से। ब्रिटेन से हार जाता है तो जब ब्रिटेन के खिलाफ यहाँ बगावत होती है तो उसको बड़ी प्रशंसा होती है और उसको क्या कहा जाता है कि पॉपुलर मूवमेंट है of all section of the Indian societies, कि जन विद्रोह किसके द्वारा, समाज के सभी वर्गों द्वारा, वर्गों के द्वारा, कि एक पॉपुलर मूवमेंट है और आपका ये समाज के सभी वर्ग इसमें शामिल हैं। पूरी तरह से आपको इसको क्रांति कहा जाता है। अंत में हम देखेंगे कि एशिया में इसका क्या रिस्पॉन्स रहा। एशिया में जो है आपका इस क्रांति का क्या रिस्पॉन्स रहा, तो हम देखेंगे चीन, चाइना में 1850 से 64 के बीच में ताइपिंग विद्रोह हो रहा है। 1850 से आपका कब तक हो रहा है, 1850 टू 64 ताइपिंग विद्रोह हो रहा है। किसके खिलाफ हो रहे हैं सारे विद्रोह? ब्रिटिशर्स के खिलाफ, साम्राज्यवाद के खिलाफ। तो ताइपिंग विद्रोह कहाँ से प्रेरणा पा रहा है? हालाँकि वो पहले से हो रहा है, परंतु अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से उसको प्रेरणा मिली है। दूसरी तरफ हम देखेंगे कि छप्पन से साठ अफीम युद्ध, कौन सा अफीम? Second opium war. Second opium war में भी आप एक चीज देखेंगे, क्या हो रहा है सेकंड ओपियम वॉर में? ये किसके खिलाफ हो रहा है? ब्रिटेन के खिलाफ। कब हो रहा है? मैंने आपको टाइम बताया 56 टू 60, अठारह सौ छप्पन से 60। ये कौन सा वॉर हो रहा है? ओपियम वॉर। यानी कि ब्रिटेन कहां पर ओपियम सप्लाई कर रहा है? चीन में। उनको अफीम का आदी बना दिया और वो विद्रोह कर रहे हैं कि हमें अफीम नहीं खानी, हमारे देश को अफीमची मत बनाइए। तो इसके खिलाफ विद्रोह हो रहा है। किससे प्रेरणा पा करके? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से प्रेरणा पा करके। तो चाइना साफ स्पष्ट तौर पर इसके खिलाफ विद्रोह कर रहा है। किससे प्रेरणा पाई है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। अब हमने देखा कि संसार भर में, थोड़ा फैक्चुअल ज़्यादा था ये, संसार भर में क्या रिस्पॉन्स है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रति। तो उस रिस्पॉन्स को जब हम देखते हैं तो पाते हैं कि संसार भर के लोग, खास करके चाहे यूरोप हो चाहे एशिया हो, इसको जनक्रांति कहते हैं। पहला काम। दूसरा, यहाँ से प्रेरणा पाते हैं इटली, जर्मनी, चाइना। आपका इटली जर्मनी अपने एकीकरण के लिए प्रेरणा पाता है और आपका चाइना अपनी मुक्ति के लिए प्रेरणा पा रहा है। तो ये आपका एक विद्रोह हो रहा है। बट अंग्रेजों ने क्या किया है? अंग्रेजों ने बहुत सारे जो साहित्य था अठारह सौ सत्तावन का, उसको समाप्त करा दिया, उसको जला दिया, और जो कुछ बचा खुचा था उसको अपनी मनमर्जी से बदल करके लिखा गया है। जॉर्ज ऑरवेल हैं जो बिहार में ही पैदा हुए, बहुत बड़े आपका इनका नावल आता है, मोतिहारी में पैदा हुए थे 1984, एनिमल फार्म। आप देखेंगे जॉर्ज ऑरवेल के बारे में, बहुत बड़े राइटर आपका लेखक हैं, नॉवल लिखा है इन्होंने। तो ये कहते हैं कि लोगों को नष्ट करने का सबसे प्रभावी तरीका उनके इतिहास की अपनी समझ को नकारना और मिटा देना है।
यानी कि लोग तब नष्ट हो जाएँगे जब उनके इतिहास की अपनी समझ को नकार देंगे और उसको मिटा देंगे। तो अंग्रेजों ने क्या किया था? हमारे इतिहास को मिटाने की कोशिश की थी। और इतिहास को मिटाने की जब कोशिश की थी तो क्या हुआ? भारतीयों ने प्रमुखता से उसके बारे में लिखा, उसे प्रेरणा पाई। और इसी संदर्भ में हम देखते हैं 1909 में मराठी भाषा में एक पुस्तक आई थी, मराठी भाषा में। कौन सी पुस्तक आई थी? The first war of Indian independence. किसकी पुस्तक थी? V D Savarkar. इन्होंने पहली बार ये कहा कि 1857 की क्रांति एक राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था, जिससे आज हम प्रेरणा पाते हैं। जो किसके लिए लड़ा गया था? किसके लिए लड़ा गया था 1857 की क्रांति? स्वराज और स्वधर्म के लिए। स्वराज और स्वधर्म के लिए लड़ी गई थी। थोड़ा नीचे होकर के, थोड़ा नीचे हो क्या हो गई? स्वराज और स्वधर्म के लिए लड़ी गई थी 1857 की क्रांति, जिसको पहली बार आपका राष्ट्रीय विद्रोह माना गया। और इस विद्रोह से जो है आने वाले समय में प्रेरणा मिलती है। ठीक है, तो धन्यवाद आपका बहुत बहुत।